Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं सात से आठ साल की बेबी के लिए इस तरीके से टॉप बनाना बता रही हूँ। तो देखिए, एक मेरा मेन कपड़ा है और एक अस्तर वाला कपड़ा है। तो सबसे पहले अस्तर वाले कपड़े की ही कटिंग करते हैं। तो इस कपड़े को फोर फोल्ड करके रखना है और फोल्ड वाला साइड अपने साइड रखना है और जो इसकी चौड़ाई है अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग रख करके और फिर हम इस तरीके से फोल्ड कर देते हैं, यानी कि चेस्ट का चौथा भाग लेते हैं और उसमें 1.5 इंच या फिर 2 इंच मार्जिन वाला कपड़ा रखते हुए हम उसकी चौड़ाई को नाप करके फिर फोल्ड कर लेते हैं। तो फोल्ड करने के बाद देखिए, एक जो मेरा टॉप है उसका नाप मैं ले रही हूँ और उसी मेजरमेंट में मुझे दूसरा टॉप बनाना है ये। तो देखिए, इसकी चौड़ाई है, चेस्ट की चौड़ाई है 26, तो उसमें मैं 2 इंच मार्जिन रखते हुए मैं कपड़े को फोल्ड करके रख ली हूँ और लंबाई इसकी मैं रख रही हूँ 15.5 इंच। 14.5 इंच तैयार चाहिए, 1 इंच मैं एक्स्ट्रा लेते हुए मैं लंबाई रखी हूँ, यानी कि लंबाई का मैं निशान लगाई हूँ। अब यहाँ से नेक का निशान मैं लगा रही हूँ 2.25 इंच, यानी कि सवा दो इंच पर, और शोल्डर की चौड़ाई का निशान मैं लगाई हूँ 5.5 इंच पर। आर्म होल की लंबाई भी मैं रख रही हूँ 5.5 इंच और इस तरीके से निशान को सीधा कर लेना है। अब यहाँ से चेस्ट का चौथा भाग लेना है, जो भी आपका चेस्ट है उसका चौथा भाग लेंगे और फिर इसके आगे हम 1.5 इंच या फिर 2 इंच मार्जिन के लिए हम रख लेंगे और निशान को सीधा मिला लेंगे। आर्म होल की गहराई का निशान मैं 1.5 इंच पर लगा रही हूँ बैक पार्ट के लिए, और फ्रंट पार्ट के लिए मैं 1 इंच पर लगाऊंगी, उसको मैं बाद में हाफ इंच गहराई दे दूंगी। तो यहाँ मैं गोलाई का शेप में 1.5 इंच पर मैं दी हूँ। अब इसके बाद से देखिए, नीचे एक वाला निशान भी हम सीधा मिला लेंगे। हल्का सा मैं नीचे से मैं जो उसका कमर है कम कर ली हूँ, यानी कि कमर बहुत पतला है तो थोड़ा सा मैं कम कर दी हूँ। आप चाहे तो सिलाई में भी उतना कपड़ा दबा सकते हैं। तो यहाँ से मैं कटिंग कर दी हूँ। कटिंग करने के बाद जो मैं आर्म होल का निशान में लगाई थी उस पर कटिंग कर लेना है। अब दोनों का नेक जो है, एक पार्ट का नेक थोड़ा सा बड़ा रहेगा और एक पार्ट का नेक थोड़ा सा छोटा रहेगा, तो इसीलिए मैं दोनों पार्ट को अलग करके फिर मैं नेक की कटिंग करूँगी। तो जो इसका बैक पार्ट रहेगा थोड़ा सा छोटा मैं नेक रखूँगी और फ्रंट पार्ट थोड़ा सा मैं बड़ा रखूँगी। तो इस तरीके से दोनों को अलग करके अच्छे से सेंटर से सेंटर मिलाते हुए हम फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड करने के बाद जो निशान मैं लगाई थी नेक के लिए, वहाँ से देखिए फ्रंट पार्ट की लंबाई मैं रख रही हूँ 4.5 इंच और इस तरीके से बॉक्स तैयार कर लेना है। बॉक्स तैयार करने के बाद यहाँ मैं राउंड शेप दे रही हूँ। अच्छे से राउंड शेप देना है फिनिशिंग के साथ और फिर इस पर कटिंग कर लेना है। ये टॉप का फ्रंट पार्ट है। अब जो दूसरा पार्ट है इसे मैं बैक पार्ट की कटिंग करूँगी, यानी कि बैक नेक की कटिंग करूँगी। तो बैक नेक मैं छोटा रख रही हूँ और पीछे मैं थोड़ा सा ओपन रखूँगी एक हुक लगाने के लिए। आप चाहे तो यहाँ जिप भी लगा सकते हैं। तो देखिए 2.5 इंच लंबाई में निशान लगा करके और यहाँ भी मैं बॉक्स तैयार करके और फिर गोलाई का मैं शेप दे दी हूँ और इस निशान पर भी कटिंग कर लेना है। और जो इसका फ्रंट पार्ट है उसमें थोड़ा सा मैं हाफ इंच गहराई दूंगी आर्म होल के साइड, यानी कि फ्रंट पार्ट में 1 इंच पर निशान लगा करके गहराई का शेप देना है और बैक पार्ट में 1.5 इंच पर। तो इसकी कटिंग हो गई है। अब इसी को रख करके मेन कपड़े की कटिंग कर लेंगे।
अस्तर वाले कपड़े में से जो नीचे वाला कपड़ा बचा है इसे मैं घेर तैयार करूँगी। तो देखिए ऊपर वाला जो पार्ट है मेन कपड़े में हम प्लेट्स डालेंगे, लेकिन घेर वाला जो कपड़ा है उसमें हम प्लेट्स नहीं डालेंगे। तो उसमें हम जैसे ए लाइन में हम कुर्ती कट करते हैं, यानी कि नीचे का घेर ज़्यादा रहेगा और ऊपर कमर के अकॉर्डिंग हम उसकी चौड़ाई रखेंगे। तो देखिए ये कपड़ा मेरा कम हो रहा है और इसकी लंबाई ज़्यादा है, तो लंबाई से कपड़ा मैं कट करके और साइड में जोड़ करके मैं ए लाइन में कट कर लूँगी। और अब जो ऊपर वाला पार्ट है उसकी कटिंग कर लेना है। तो उसकी कटिंग के लिए देखिए मेन कपड़े को मैं डबल में फोल्ड करके रख ले रही हूँ। फोर फोल्ड इसको भी कर लेंगे हम और फिर दोनों को अलग करके और फिर हम नेक की जब कटिंग करेंगे तो अलग अलग कर लेंगे। तो सबसे पहले चारों साइड से कपड़े को बराबर में मिला करके मैं यहाँ फोर फोल्ड कर ले रही हूँ। फोल्ड करने के बाद देखिए इसकी चौड़ाई थोड़ी सी ज़्यादा है, तो चौड़ाई के अकॉर्डिंग मैं जैसे आपको बताई हूँ कि चेस्ट जितना भी रहता है उसमें हम 1.5 इंच या फिर 2 इंच प्लस करते हुए हम कपड़े को फोल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ मैं अस्तर वाला कपड़ा कटिंग की हूँ, उसी को रख करके मैं मेन कपड़े की कटिंग कर ले रही हूँ। नेक के पास से थोड़ा सा एक्स्ट्रा और आर्म होल के पास से मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करूँगी मेन कपड़ा, क्योंकि दोनों को मैं पलट दूंगी, यानी कि आर्म होल के पास से भी मैं सिलाई लगा करके पलट दूंगी और नेक के पास से भी मैं सिलाई लगा करके पलट दूंगी। तो थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा रखी हूँ। गले पर सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है उसको कटिंग कर देते हैं और फिर उसको हम पलट लेते हैं। अब इसमें जो नीचे वाला कपड़ा बचा है इसमें भी देखिए ऐसे कपड़ा कम दिख रहा है, यानी कि घेर के लिए कपड़ा कम दिख रहा है। तो सबसे पहले हम कपड़े को बराबर कर लेंगे और बराबर करने के बाद देखिए इस तरीके से इसको रखेंगे और फिर हम घेर के लिए जो जितना चौड़ा ये कपड़ा दिख रहा है उसका डबल करना है। तो देखिए लंबाई जो घेर वाले कपड़े की लंबाई है नीचे से देखिए इतना एक्स्ट्रा हो रहा है, तो उसको हम कटिंग करके और साइड में हम जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद हम इसमें प्लेट्स डाल करके घेर तैयार कर लेंगे। ज्वाइंट रहेगा तो जब हम प्लेट्स डालेंगे उसमें समझ में नहीं आएगा। तो देखिए ऊपर वाला पार्ट मैं अब सील करके तैयार कर ले रही हूँ। जो सीधा वाला साइड है उसके ऊपर हम अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे और फिर आर्म होल पर सिलाई लगाएंगे और नेक पर सिलाई लगाएंगे और फिर इसको पलट देंगे। तो जब हम पलटेंगे तो उल्टा वाला साइड नीचे चला जाएगा और सीधा वाला साइड ऊपर आएगा। तो इस तरीके से देखिए दोनों पार्ट मैं तैयार कर ली हूँ। पलटने के बाद दोनों साइड वाला सिलाई मैं लगा ली हूँ और नीचे वाला भी मैं सिलाई लगा ली हूँ। तो देखिए दोनों पार्ट तैयार हो गया है। अब आप नेक पर या आर्म होल के पास आप पाइपिंग भी लगा सकते हैं या फिर कोई लेस भी लगा सकते हैं। अब जो इसका बैक पार्ट है तो पीछे जैसे मैं बताई थी कि ओपन रखना है हुक लगाने के लिए, तो आप हुक भी लगा सकते हैं, ऊपर एक हुक लगा सकते हैं या फिर आप पूरा कट करके आप यहाँ जिप भी लगा सकते हैं। तो मैं इसमें हुक लगाऊंगी। ये हुक लगाने से पहनने में थोड़ा सा कंफर्टेबल रहता है। तो देखिए यहाँ मैं थ्री इंच के लगभग मैं कट कर दे रही हूँ और यहाँ मैं एक अलग से पट्टी अटैच करके उसमें मैं हुक लगाऊंगी। तो हुक पट्टी के लिए मैं अलग से पट्टी कट कर रही हूँ। तो पतला एक पट्टी कट कर लेना है, इसको बीच सेंटर से फोल्ड कर देना है।
और फोल्ड करने के बाद देखिए इसकी लंबाई को हम रखेंगे, जितना कट मैं ऊपर वाले पार्ट में मैं लगाई हूँ उससे वन इंच एक्स्ट्रा लंबाई रखना है और चौड़ाई इसकी मैं थ्री इंच रखी हूँ और बीच सेंटर में इसको फोल्ड करके और जितना लंबा कट मैं वहाँ लगाई हूँ उतना ही लंबा कट इसमें लगा लेना है। थोड़ा सा नीचे एक और हम निशान लगाएंगे क्योंकि जब हम ऊपर से कपड़ा फोल्ड करेंगे तो लंबाई इसकी थोड़ी सी छोटी हो जाएगी, तो थोड़ा सा नीचे निशान लगा लेना है, यानी कि जितना कपड़ा हम ऊपर फोल्ड करेंगे उतना नीचे हम एक और निशान लगा करके फिर उसको थोड़ा सा जो कट किए हैं उसको बढ़ा लेंगे। और फिर देखिए चारों साइड से इस कपड़े को फोल्ड कर लेंगे और फिर उस पर रख करके ऐसे और सिलाई लगा करके उसको हम पलट देंगे। पलटने के बाद चारों साइड से उसमें तुरपाई कर लेना होता है तो फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। देखिए यहाँ मैं पलट करके सिलाई लगा ली हूँ, अब इसमें तुरपाई कर लेना है। तो ये ऊपर वाला पार्ट तैयार हो गया है। अब इसमें शोल्डर वाला सिलाई लगा लेना है, यानी कि शोल्डर अटैच कर लेना है और फिटिंग वाला सिलाई लगा लेना है। और ये जो नीचे कपड़ा घेर वाला है उसमें देखिए मैं सिलाई लगा करके उसको तैयार कर ली हूँ, यानी कि घेर वाला कपड़ा कम हो रहा था तो नीचे से जो एक्स्ट्रा था उसको मैं जोड़ करके इसकी चौड़ाई को मैं बढ़ा ली हूँ। अब इसमें प्लेट्स डाल करके ऊपर वाला जो पार्ट है यानी कि कमर के अकॉर्डिंग हम इसको कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से प्लेट्स डाल करके सिलाई लगा लेना है। अब जो अस्तर वाला कपड़ा था उसमें भी देखिए साइड से मैं ज्वाइंट लगा करके और ये लाइन में मैं कट कर ली हूँ, यानी कि नीचे से घेर बढ़ गया है और ऊपर से कमर के अकॉर्डिंग इसकी चौड़ाई है। और मेन कपड़े को हम प्लेट्स डाल करके अस्तर वाला कपड़ा और मेन कपड़ा दोनों को एक साथ अटैच कर लेना है। तो देखिए ऊपर वाले पार्ट में भी मैं शोल्डर का सिलाई लगा ली हूँ, यानी कि शोल्डर भी मैं अटैच कर ली हूँ और फिटिंग वाला भी मैं सिलाई लगा ली हूँ। ये सिलाई लगाने के बाद देखिए अब हम इसमें नीचे घेर को तैयार कर लेंगे और घेर तैयार करने के बाद नीचे इसमें हम अटैच करेंगे। तो दोनों पार्ट वाला जो घेर है मैं अलग अलग तैयार कर ली हूँ। नीचे से भी कपड़ा मैं फोल्ड करके सिलाई लगा ली हूँ। घेर वाला जो पार्ट है उसमें नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाना था तो उसको मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब साइड से दोनों को एक साथ अटैच कर लेना है। तो अस्तर वाला कपड़ा हम अलग अटैच करेंगे और मेन कपड़ा हम अलग अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ मैं घेर वाला जो पार्ट मैं तैयार की हूँ इसमें मैं अस्तर अलग से ज्वाइंट की हूँ। थोड़ा सा ऊपर से वन इंच के लगभग हम एक साथ कपड़ा पकड़ते हैं, फिर दोनों को अलग अलग करके सिलाई लगा लेते हैं। अब दोनों पार्ट तैयार हो गया है तो दोनों को एक साथ अटैच कर लेना है। तो देखिए यहाँ मैं दोनों एक साथ अटैच कर ली हूँ। अब ये टॉप बन के रेडी हो गया है। इसमें नीचे मैं प्लाजो बनाऊंगी, अम्ब्रेला प्लाजो, तो उसका भी वीडियो मैं बहुत ही जल्द आप लोग के साथ शेयर करूंगी।
ये दोनों ड्रेस जब हम एक साथ पहनते हैं तो इसका लुक बहुत ही प्यारा लगता है, यानी कि नीचे अम्ब्रेला प्लाजो और ऊपर इस तरीके से टॉप। तो ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.